आज इस वीडियो में हम बात करेंगे इन्फोसिस के बारे में। मंडे को इन्फोसिस क्या हो सकता है, दस परसेंट का लोअर सर्किट लग सकता है क्या इन्फोसिस के अंदर, फिर क्या करना चाहिए। और एक चीज़ आपके साथ शेयर करूंगा, उससे पहले डिस्क्लेमर नहीं पड़ा है, डिस्क्लेमर पढ़ दीजिए। और वीडियो को लाइक नहीं किया लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, फ्री है, लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए, आपको इतना डिटेल इन्फॉर्मेशन मिल रहा है। और उसी के साथ साथ आप हमारे एडवांस कोर्सेज के अंदर या लाइव कोर्सेज के अंदर अभी तक ज्वाइन नहीं किए हो, ज्वाइन कर सकते हो। व्हाट्सएप नंबर आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, मैसेज कर सकते हो मुझे और, और भी डिटेल्स आप ले सकते हो। डेफिनेटली मैं रिकमेंड करूँगा आपको ये कोर्सेज ज्वाइन करने के लिए। आपको आपका पर्सपेक्टिव मार्केट के खिलाफ एकदम बदल जाएगा। प्लस आप जितना लॉस कर रहे हो उसको मैं, मैं आपको एक अश्योरेंस दे सकता हूँ कि आपका लॉस आधे से भी कम हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आप लोग अभी सीख रहे हो, तो जो सीखने वाला फेस है, या तो एक ऑप्शन है कि आप सीखते जाओ जिसमें टाइम लगेगा और पैसा लगेगा, आप कितनी बार अकाउंट ब्लो होगा, कितना टाइम जाएगा वो पता नहीं। या तो एक एक्सपीरियंस पर्सन जिसने ऑलरेडी ये सब काम कर चुके हैं और वो अगर अपने एनालिसिस आपके साथ शेयर कर रहा है, सिखा रहा है वो, तो उससे डायरेक्टली सीख लो, तो उससे आपका टाइम भी बचेगा, उससे आपका पैसा भी बचेगा। ऑप्शन आपके पास है, ज्वाइन करना है ज्वाइन कीजिए, नहीं करना है तो भी ये सेम चीज़ आप सीख जाओगे, जो मैं कोर्सेज में सिखाऊंगा ये सीख जाओगे। इवेंचुअली सालों लगेंगे और पैसे लगेंगे दस गुना बीस गुना ज़्यादा, जो कोर्सेज के पैसे हैं उससे दस बीस तीस गुना ज़्यादा पैसे लगेंगे। जितना बड़ा कैपिटल उतना बड़ा आपका लॉस भी होगा। अब बात करते हैं इन्फोसिस के बारे में। ऑलरेडी मैंने वेनसडे को एक वीडियो बना के डाला था, जब काफ़ी मुझे हेट मिला था। फ्रैंकली स्पीकिंग मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि लोग मतलब खाली बुलिश ही बुलिश सुनना चाहते हैं हर स्टॉक के बारे में। ऐसा नहीं है। मैंने कहा था कि इन्फोसिस का टेक्निकल चार्ट पैटर्न वीक लग रहा है। आप लोग मुझसे डिमांड करते हो कि सर रिजल्ट आने के पहले एक बार चार्ट के ऊपर आप आपके एनालिसिस शेयर कीजिए कि रिजल्ट आने के पहले क्या लग रहा है। तो रिजल्ट आने के पहले देखिए फंडामेंटल्स तो मुझे पता नहीं, वो तो रिजल्ट आएंगे उसके बाद चेंज हो जाएगा, फंडामेंटल्स क्या होंगे क्या नहीं होंगे वो मुझे पता नहीं। टेक्निकल्स जो मुझे दिख रहे हैं वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा था, वो, वो एक ही चीज़ कह रहे थे कि वीक है, वीक है और वीक है और गिरेगा। तब मैंने आपके साथ कहा था कि अगर आपके पास होल्डिंग्स में है, अगर आपको ट्रेड नहीं करना है, होल्डिंग्स में है तो बेच दीजिए। जो भी आपको मंडे पे प्राइस मिलेगा ओपनिंग पे नीचे ही मिलना चाहिए, टेक्निकली तो नीचे ही मिलना चाहिए, फंडामेंटली चेंज हुआ तो फिर आप ऊपर खरीदना पड़ेगा आपको। अगर आपको एक ट्रेड करना है आपके पोर्टफोलियो के अंदर, या अगर आपको नेकेड ट्रेडिंग करनी है तो पुट ऑप्शन बाय कर लीजिए। मैंने इतना तक कहा था कि far out of the money का पुट ऑप्शन बाय करके रखिए। नेकेड ट्रेड करना है अगर आपको, या आपको हेज करना है, जो भी करना है, एक ही चीज़ मैंने कहा था कि गिरेगा, गिरता हुआ ही दिख रहा है और पुट ऑप्शन ही बाय करके रखना है। तब मुझे काफ़ी हेटरेट मिला कि सर ऐसा कैसे, इन्फोसिस इतना अच्छा कंपनी है। देखिए मैं ये नहीं कह रहा कि इन्फोसिस ख़राब कंपनी है। आज अगर मंडे को दस परसेंट गिरता भी है तो रिबाउंड भी होगा, इसका जो ऑल टाइम हाई है वो भी ninety nine point nine nine percent chances है कि वो ब्रेक करके उसके ऊपर जाएगा ही जाएगा। इतना फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है। लेकिन शॉर्ट टर्म के अंदर अगर आपको अर्न करना है तो वो आप लॉन्ग टर्म बेसिस पे आप एनालिसिस नहीं कर रहे। अगर आपको लॉन्ग टर्म के लिए चाहिए तो फिर आपको खाली फंडामेंटल्स देखना है, फिर आपको टेक्निकल्स कम ही देखना है, फिर आपको ऐसे रोज रोज के लिए नहीं देखना है कि मंडे को क्या हो जाएगा, ट्यूसडे को क्या हो जाएगा। आप लोग पूछते भी हो कि मंडे को क्या होगा वो बताओ, और आप लोग को व्यू चाहिए लंबे टाइम का, तो सर आप पूछ मंडे के लिए रहे हो, लंबे टाइम का व्यू आप उसके साथ मैच कर रहे हो, लंबे टाइम के लिए बुलिश है नो डाउट, शॉर्ट टर्म जो दिख रहा था चार्ट पैटर्न बेरिश था, मैंने कहा था 1600 का लेवल अब की बार जो 1670 का लेवल है जो बार बार सपोर्ट लिया है वो ब्रेक करेगा और उसके नीचे जाएगा। इन्फोसिस का एडीआर जो अमेरिका में ट्रेड होता है वो क्लियरली एक संकेत दे रहा है कि 10% इन्फोसिस का एडीआर गिर चुका है। अब मंडे को इंडिया के अंदर मोस्टली चांस है कि 6% से ज़्यादा, 5 से 6% से ज़्यादा ही स्टॉक गिरता हुआ दिखेगा। एडीआर में आपको क्लियरली एफआईआईज का व्यू दिखता है कि F I, F I Is का क्या व्यू है, उसमें डोमेस्टिक प्लेयर्स नहीं होते। तो मोस्टली चांसेस है कि मंडे को शायद आपको जितना एडीआर गिर रहा है उससे थोड़ा कम गिरता हुआ देखने को मिलेगा, थोड़ा ज़्यादा भी हो सकता है, नेवर नो। क्यों? क्योंकि उसमें डोमेस्टिक प्लेयर्स का भी हाथ आएगा, रिटेलर्स का भी हाथ आएगा, एफ I Is का भी हाथ आएगा, इंस्टीट्यूशंस का भी हाथ आएगा और वहाँ पे लिक्विडिटी भी ज़्यादा रहेगी। तो ज़्यादा लिक्विडिटी के साथ गिरता है, कम गिरता है, वो देखना पड़ेगा। और एडीआर में क्या होता है कि वहाँ पे सिर्फ जो अमेरिका में रहने वाले लोग हैं, जो एफ I Is है, एन आर आईज है, वो ही अपना ट्रेड लेते हैं वहाँ पर। तो वहाँ पे लिक्विडिटी कम है और वहाँ पे खाली एक ही आपको पार्टी का व्यू दिख रहा है, एफ I Is का ही व्यू दिख रहा है। इंडिया के अंदर डोमेस्टिक प्लेयर्स क्या बुलिश है कि बेरिश है, कि वो नीचे खरीदेंगे कि और बेचेंगे, वो आपको मंडे को पता चलेगा। रिटेलर्स का क्या व्यू है, बुलिश है कि बेरिश है, वो और बेचेंगे कि और खरीदेंगे, वो आपको मंडे को पता चलेगा। तो चांसेस आर वेरी हाई कि 5 से 6% में मिनिमम मंडे को इंडिया में भी आपको ये स्टॉक गिरता हुआ देखने को मिलेगा। शायद 10% तक चला जाए या उसके बियॉन्ड भी जावे, we never know, हम कुछ कह नहीं सकते। इन्फोसिस थोड़ा सा IT के अंदर एक वॉलेटाइल काउंटर रहता है रिजल्ट के बाद। एडीआर अगर आप देखोगे 10% का दिखा रहा है फॉल, जिसके हिसाब से अगर हम बात करें इंडिया के हिसाब से, तो इंडिया के हिसाब से जो प्राइस जो मैंने आपको वेडनेसडे को शेयर की थी कि यहाँ तक आना चाहिए वो है 1570। मैंने ये भी कहा था आपको कि अब की बार अगर 1670 आएगा ना तो वहाँ पे रुकेगा नहीं, उसे ब्रेक करेगा। 8 से 9 बार उसने वहाँ पे सपोर्ट लिया है तो बार बार सपोर्ट नहीं लेगा, अब उसे ब्रेक करेगा, उसे ब्रेक करेगा तो 1570 आ सकता है। और चांसेस अब ये हो भी रहे हैं कि 1570 तक इवेंचुअली आपको इन्फोसिस का स्टॉक देखने को मिलेगा। ये जो यहाँ पर अच्छा खासा कंसोलिडेशन हुआ है ना, उसका एक ब्रेकडाउन आपको देखने को मिलेगा। और जब ब्रेकडाउन आपको देखने को मिलेगा तो 1570 पे आपको पूरा 100% बाय नहीं करना है। अगर आपको इन्फोसिस आपके पोर्टफोलियो में ऐड करना है तो ये मत समझिएगा कि अब ब्रेकडाउन आ गया, इतना अच्छा लेवल मिल रहा है 1570 पे बाय कर ले। नहीं सर, इतना बड़ा ब्रेकडाउन है, यहाँ पर कितने लोगों ने बाय किया होगा सोचिए। अगर मैं जुलाई से बात करूँ, जुलाई अगस्त से ये अभी आगे आपका मार्च अप्रैल, ऑलमोस्ट एक साल का यहाँ पे कंसोलिडेशन है। तो एक साल तक लोगों ने जो बाय करके रखा है, अब मंडे को वाट लगनी है। अब मंडे को उनका भी सेलिंग प्रेशर दिखेगा, तो ये भी ब्रेक होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होंगे। वापस स्टॉक आपको कहीं ना कहीं 1470 1500 की जोन में आता हुआ देखने को मिले। यहाँ पर धीरे धीरे आपको अक्यूमुलेट करना है, एक साथ अक्यूमुलेट नहीं करना है। ये चीज़ मैंने पहले भी आपके साथ शेयर की थी कि अब शायद IT consolidation में चला जाएगा, प्राइस वाइज और टाइम वाइज कंसोलिडेशन में चला जाएगा। बैंकिंग पे आपको फोकस थोड़ा बढ़ा लेना है। बैंकिंग मेरे को थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग लग रहा है, ओवरऑल बैंकिंग की बात कर रहा हूँ मैं। अब एच डी एफ सी के ऊपर भी मैं आपके साथ एक वीडियो शेयर करने वाला हूँ, चार्टिकली क्या लगता है, उस पर आप कुछ कर नहीं पाओगे क्योंकि ऑलरेडी मार्केट क्लोज हो गया है। वो मेरे को वेडनेसडे को करना चाहिए था, लेकिन वेडनेसडे को मेरे को इन्फोसिस ज़्यादा क्लियर डायरेक्शन दिख रहा था कि गिरेगा और तगड़ा गिरने वाला है। मैंने काफ़ी अगर आप वो वीडियो जाकर देखोगे, एक वीडियो बना के डाला था मैंने, काफ़ी क्लियरली मैंने कहा था, और मैंने मेरे जो प्रीमियम मेंबर्स हैं, जो मेरे ग्रुप है, जिन्होंने कोर्सेज ज्वाइन कर रखा है, उनको तो मैंने शेयर भी कर दिया था कि सर या तो होल्डिंग्स में से निकल जाइए या तो आप पुट ऑप्शन बाय कर लीजिए। और डिस्क्लोजर डिस्क्लेमर मैं भी दे दूँ कि मैंने भी पुट ऑप्शन इन्फोसिस का नेकेड पुट ऑप्शन बाय कर रखा है, क्योंकि मुझे टेक्निकली वीक लग रहा था। फंडामेंटल्स वो एक रिस्क है, टेक्निकली तो मुझे दिख रहा है कि वीक है, फंडामेंटल एक रिस्क लेके मैं चल रहा था कि शायद अगर रिजल्ट अच्छे आ जाए तो यहाँ से तगड़ा वाला बाउंस बैक भी आ सकता है, वो मुझे भी पता था। लेकिन मैं टेक्निकल्स को ज़्यादा फॉलो करता हूँ, मैं फंडामेंटल्स को कम फॉलो करता हूँ, क्योंकि चार्ट आपको क्लियरली बता देता है पहले ही कि क्या होने वाला है, क्या हो सकता है, वो आपको क्लियरली दिखा रहा है, प्राइस एक्शन दिख रहा है, वहाँ पे एक्चुअल पैसा है, फंडामेंटल्स में पैसा नहीं है, टेक्निकल्स में पैसा है। टेक्निकल्स पैसे के हिसाब से बनता है, फंडामेंटल्स पैसे से नहीं बनता है, फंडामेंटल्स पेपर पे बनता है कि इतना इसका कमा लिया, इतना इसके पास है तो ये इतना वैल्यूएबल हो गया। टेक्निकली अगर आपको दिखाना है कि चार्ट में बुलिश है तो दबा कर पैसा लोग इन्वेस्ट करेंगे तो चार्ट बनेगा बुलिश, अगर वीक है तो दबा के लोग पैसा निकालेंगे तो चार्ट बनेगा बेरिश। तो वो दिखाता है कि मूड माहौल क्या है लोगों का। तो मूड माहौल यहाँ पर एक ही दिख रहा था, वीक है, ठुक रहा था, लोग ये समझे थे कि शायद अब रिजल्ट के बाद अच्छा आएगा, नहीं, अब और गिरेगा। 1570 तक तो मिनिमम आना ही चाहिए, 1670 का लेवल ब्रेक होगा, मैंने कहा था ये इतना इजीली सस्टेनेबल नहीं है क्योंकि इतने बार यहाँ पर रुका है। You never know, अगर मंडे तक तो कुछ बहुत अच्छा न्यूज़ आ जाता है इन्फोसिस के लिए, पर्टिकुलरली इन्फोसिस के लिए, तो शायद ये फ्लैट खुले। पॉजिटिव तो अब दिख ही नहीं रहा है इस रिजल्ट के बाद, तो शायद फ्लैट खुले, जिसके चांसेस 90% नहीं है, we can't rule it out. But हाँ, फिर भी जो शेयर किया था वो सही होता हुआ आपको देखने को मिला है, ये आपके साथ शेयर करना था। और फ्रेश बाइंग अब 1570 के आसपास पूरी नहीं करेंगे, पूरी नहीं करेंगे, क्योंकि ये भी तो आएंगे ना, अब ये भी जो एक जो एक साल से बाय करके रखे वो भी तो आएंगे, वो भी तो अपना पैसा निकालेंगे, वो भी तो अभी शॉर्ट करेंगे, वो भी तो थोड़ा सा profit बुक करेंगे। profit तो क्या होगा, लॉस बुक करेंगे, क्योंकि टाइम वेस्ट हो रहा है उनका, एक साल हो गया। तो और शायद आपको नीचे देखने को मिल सकता है इस साल के अंदर। अगर इन्फोसिस आपको इस रेंज में 1390 से लेकर 1500 की रेंज में अगर मिलता है तो यहाँ पर थोड़ा थोड़ा अक्यूमुलेशन बनता है। 1570 के पहले अक्यूमुलेट करना मेरे लिए थोड़ा सा अनकंफर्टेबल होगा। फिर बात क्या हुई, फिर मज़ा क्या आया, अब तो टूटा है तो अब थोड़ा रुकेंगे हम, फिर बाय करेंगे। तो ये था इन्फोसिस के लिए। एचडीएफसी के ऊपर एक वीडियो आने वाला है, निफ्टी बैंक निफ्टी के ऊपर एक वीडियो आने वाला है, कोर्सेज ज्वाइन नहीं किया तो, और इससे ज़्यादा डिटेल आपको समझ में आएगा कैसे आप पुट बाय करना है, कैसे कॉल बाय करना है। कोर्सेज के पैसे निकालना बहुत ईजी है, मैं एक चीज़ आपको कह सकता हूँ, कोर्स का पैसा निकालना अगर आप कोर्स करते हो तो बहुत ईजी है, एक महीना एक हफ्ते में आप निकाल सकते हो अगर आप मन लगाकर हमारा कोर्स करते हो तो। लाइव कोर्स होगा, वन ऑन वन कोर्स होगा, कोई उसमें ग्रुप कोर्स नहीं है। धन्यवाद।